Prabhu Prasad channel में सभी भाई बहनों का स्वागत है। आज सुकुडी बनाएंगे। इसको गुड़ पापड़ी भी कहते हैं, गेहूं का बर्फी है। तो इसके लिए जो सामग्री चाहिए, थ्री फोर्थ कप, पौना कप घी लिया है, वन एंड हाफ कप, डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है, सौंठ का पाउडर माना अदरक, सूखा अदरक का पाउडर लिया है आधा स्पून, इलायची पाउडर, गोंद लिया है एक तीन चार स्पून, गुड़ एक कप गुड़। अभी एक पैन में गोंद डाल रही हूँ, बादाम गोंद। इसमें थोड़ा घी डाल के ऐसा पहले भून लेंगे। देखिए ऐसा डबल हो जाता है भूनते भूनते, देखिए खस्ता हो जाता है, क्रिस्पी रहेगा। अब ये हो गया है, इसको एक कटोरी में निकाल रही हूँ। अभी पैन में घी डाल रही हूँ, गेहूं का आटा डाल रही हूँ। अभी इसको मीडियम आंच में, हाथ नहीं छोड़ना है, भूनते रहना है, मिलाते रहना है, मिक्स करते रहेंगे। देखिए ऐसा मीडियम आंच में घी साला पी लेता है गेहूं का आटा। ऐसे ही इसको भूनेंगे। देखिए पहले घी पी लेता है, फिर घी छोड़ देता है, भूनते भूनते घी छोड़ देता है। देखिए घी छोड़ रहा है, कितना अच्छा हल्का हो गया है ये। अभी इस कंडीशन में थोड़ा बादाम कलर आने के बाद, अच्छा घी छूटने के बाद गुड़ डाल रही हूँ।
देखिए इसी गरम में गुड़ सारा पिघल जाएगा। अच्छी तरह से गुड़ पिघल गया है, मेल्ट हो गया है। बादाम गोंद जो तल के रखा था ना, उसको थोड़ा ऐसा मोटा मोटा कूट के वो भी इसमें डाल रही हूँ। इलायची पाउडर डाल रही हूँ, सुंठ का पाउडर डाल रही हूँ। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। बर्फ़ी वाला ट्रे ग्रीस करके रखी हूँ, उसमें ये सारा शिफ्ट कर रही हूँ। देखिए कितना अच्छा ये देखने में खिला खिला है, लेकिन ठंडा होने के बाद बहुत अच्छा जम जाएगा। देखिए ऐसे इसको थोड़ा सेट कर लेंगे। एक कटोरी से, प्लेन वाला कटोरी लेके इसको ऐसा दबा के सेट कर लेंगे। देखिए ठंडा हो गया है। अभी इसको कट कर रही हूँ। जो साइज चाहिए हम कट कर लेंगे। देखिए कितना सुंदर गुड़ पापड़ी तैयार हो गया है। गुड़ पापड़ी सुकुडी रेडी।